नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आप सुन रहे हैं Alva's Mridham the valuer of folks. मैं Srishti आज आपको Alva's Dynamos के कार्यक्रम में स्वागत करती हूँ। कला कोई एक चीज़ नहीं, सिर्फ एक तरीका है। कला ही जीवन को निखारता है। सबकी ख्वाहिश यही होती है कि उनका जीवन रंगीन हो, लेकिन इस तरह की ख्वाहिश कम लोगों को पूरी होती है। लोगों के मन को आसान तरीके से छूने का तरीका सिर्फ एक चित्रकार को आता है, एक जो सबको अपनी चित्रकारी से मनमुग्ध करके अपनी कलाकृति से सबके दिल में अपनी पहचान बनाई है, वही कार्तिक बसरूर। एक कुंदापुर के रामचंद्र बसरूर और गुणावती के पुत्र और राष्ट्रपति पुरस्कृत गोपाल आचार्य के पोते हैं। बचपन से ही अपने दादाजी के कलाकृति को देखकर बड़े हुए कार्तिक ने अपने जीवन में भी उसी मार्ग पर चलने की निर्णय लिया और अपने आप को चित्रकला में शामिल किया। इनके दो बार राज्य प्रशस्ति प्राप्त हो चुके हैं और एक बार रंग चेहरे में राज्य प्रशस्ति भी प्राप्त हुए हैं। के जी एफ टू के पोस्टर को इन्होंने ही बनाया है। उस पोस्टर में संजय दत्त जी को चित्रित कर इन्होंने रंगों की दुनिया में अपनी और ऊंची जगह बना ली है। इसी फिल्म के और छः से सात चित्र को कार्तिक ने अपने हाथों से बनाया है। कार्तिक के कला को देखकर संगीत निर्देशक रवि बसरूर प्रसन्न होकर अपनी मूवी कथक के स्टोरी बोर्ड को लिखने का मौका देते हैं। इसी तरह से कार्तिक बसरूर ने सिनेमा फील्ड में अपनी पहचान बनाई। लगभग डेढ़ सौ से ज़्यादा मशहूर फिल्म अभिनेत्रों का व्यक्ति चित्र भी इन्होंने बनाया है और ये चेहरे पर रंग कर उसे लोगों को वातावरण के महत्व के बारे में बताने का प्रयास किया है। इन्होंने 200 से भी अधिक चित्र बनाए हैं। इसके अलावा सभा में लोगों के सामने पाँच मिनट में अपनी सारी चित्रकला कर को जोड़कर चित्र बनाने का मशहूर नाम भी इन्हें मिला है। अपनी कला के माध्यम से इन्होंने अपना नाम सारे जग में फैलाया है। ये हमारे लिए गर्व की बात है। कार्तिक जी ने अपनी पदवी पूर्व विद्याभ्यास Alva's College से किया है। इन्होंने हमारे Alva's College का नाम रोशन किया। हर एक इंसान में कोई ना कोई कला होती है, बस उनको पहचान कर उसको सही उपयोग करना चाहिए, तभी हम जीवन में कुछ हासिल कर सकते हैं। तो अपने अंदर के कलाकार को जगाए और अपने अपने माता-पिता के साथ-साथ अपने कॉलेज का नाम रोशन करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली बार। धन्यवाद।